स्वागत है बच्चों आपका सेल्फ स्टडी के इस चैनल में। और आज की हम अपनी पार्ट 2 की जो वीडियो है Adverb की पार्ट 2 वो वीडियो स्टार्ट कर रहे हैं। और इससे पहले जो पार्ट 1 करवाया है उसके अंदर मैंने आप लोगों को Adverb के बारे में थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन आप लोगों को दी है। साथ ही साथ मैंने आप लोगों को बताया है कि Adverb के कितने टाइप होते हैं। और लास्ट में मैंने आप लोगों को कुछ घर के लिए होमवर्क जैसे छोटे बच्चों को देते हैं वैसे ही मैंने आप लोगों के लिए होमवर्क दिया था। वहां पर मैंने आप लोगों को कहा था कि आप लोग जाइए इन सेंटेंसेस को ब्रेक करिए, ब्रेक करके आप देखिए कि वहां पर Adverb क्या है, एडजेक्टिव क्या है। क्योंकि अब तक के जितने भी बेसिक लेक्चर मैंने करवा दिए, देखिए थर्ड है तो दो बेसिक लेक्चर जा चुके हैं और आज थर्ड भी खत्म हो जाएगा। तो अब तक जो बेसिक लेक्चर आ चुके हैं उसके अंदर नाउन और थोड़ा बहुत प्रोनाउन इसी के साथ मैंने आप लोगों को कराया था, और इसके साथ ही साथ एडजेक्टिव और ये Adverb. तो यहाँ पर ये जो चीजें हैं वो खत्म होने वाली हैं। अगली जो वीडियो होगी उसके अंदर वर्ब आ जाएगा। तो जाकर इन सब चीजों को ग्रैब करिए, बहुत अच्छे से चीजें क्लियर करवाई गई हैं। चलिए, तो आज हम अपने जो आप लोगों को काम दिया था उन सेंटेंसेस को देखने वाले हैं। आप अपने सेंटेंसेस निकाल लीजिए ताकि आप लोगों को चीजें क्लियर हो जाएं। और इस वीडियो के अंदर ही मैं आप लोगों को Adverb और एडजेक्टिव के बीच में थोड़ी बहुत जो सिमिलैरिटीज है, मतलब कि एक वर्ड जो है वो Adverb भी बन जाता है, एक वर्ड जो है वो एडजेक्टिव बन जाता है, कैसे फाइंड आउट करेंगे वो चीज भी आप लोगों को यहाँ पर करवाने वाला हूँ। पहले सेंटेंस के ऊपर आते हैं। पहला सेंटेंस है Indian soldiers fought very bravely <coughs> Indian soldier fought very bravely against the enemies. अब हमें सेंटेंस को ब्रेक करने की शुरुआत कहां से करनी है? हमें सेंटेंस को ब्रेक करने की शुरुआत करनी होती है वर्ब से। एक सेंटेंस में वर्ब क्या होती है जिसकी तीन फॉर्म हो, जितना मैंने आप लोगों को बेसिक बताया है उसी के बारे में बात करें, तीन फॉर्म हो और जो एक्शन को रिप्रेजेंट कर दे, तीन फॉर्म हो और जो एक्शन को रिप्रेजेंट कर दे। क्लियर? तो यहां पर आप देखेंगे Indian soldiers fought very bravely against the enemies. तो यहां पर आप देखेंगे तो ये फाइट फोर्ट फोर्ट ये जो है वो वर्ब होगी, एक्शन हो रहा है लड़ने का, कर कौन रहा है, सोल्जर्स कर रहे हैं, तो ये क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गए। एक्शन के डूअर को हम क्या कहते हैं, सब्जेक्ट कहते हैं। अगेंस्ट जो है वो यहाँ पर प्रेपोजिशन है, और मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि प्रेपोजिशन के बाद क्या आते हैं, प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं। तो एनिमीज क्या होंगे, प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट होंगे, नाउन है, कॉमन है। क्लियर? सोल्जर्स भी नाउन है, कॉमन है। अब ये इंडियन क्या कर रहा है यहाँ पे, ये जो वर्ड है वो किसको क्वालिफाई कर रहा है, ये क्वालिफाई कर रहा है सोल्जर्स को, और सोल्जर क्या है, नाउन है। एक वर्ड जो नाउन को क्वालिफाई कर दे या नाउन के बारे में बता दे उसको क्या कहते हैं, एडजेक्टिव कहते हैं। और कौन सा एडजेक्टिव है, ये प्रॉपर एडजेक्टिव है, क्योंकि प्रॉपर नाउन से बना प्रॉपर एडजेक्टिव। क्लियर है? अब ये ब्रेवली और वेरी देखो, जरा देखो, ये दो ही वर्ड रह गए, the article होता है ये मैं लिख नहीं रहा हूं। वेरी और ब्रेवली दो ही वर्ड रह गए इस सेंटेंस के अंदर जो हमें बताने की ये क्या है, इनके पार्ट्स ऑफ स्पीच के।
आप अगर यहां पर रिप्लाई लेके देखें, मैंने आपको कहा था कि जो Adverb की जो टाइप होती है, एक time, place, manner, frequency, degree, मैंने आप लोगों को कराया था। आप अगर वर्ब से व्हेन का रिप्लाई या फिर वेयर का रिप्लाई या फिर हाउ का रिप्लाई या फिर how often या फिर how much, अगर इन वर्ड्स के रिप्लाई लें आप वर्ब से तो आप लोगों को क्या मिलता है, Adverb मिलता है। अब यहां पर जरा देखें, इंडियन सोल्जर्स फॉट how, कैसे लड़े, बहादुरी से। हाउ का रिप्लाई मिल रहा है, तो हाउ का जब रिप्लाई मिल रहा है तो वो क्या मिलेगा आपको, एडवर्ब ऑफ मैनर। ये ब्रेवली इस फोर्ट को क्वालिफाई कर रहा है, लड़े कैसे, बहादुरी से लड़े, तो ये इस ब्रेव, इस फोर्ट वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है। एक वर्ड जो वर्ब को क्वालिफाई कर दे उसको कहते हैं हम Adverb, और Adverb में भी कौन सा, मैनर। क्लियर। अब ये वेरी किसको क्वालिफाई कर रहा है, इस फोर्ट को क्वालिफाई कर रहा है, इस ब्रेवली को क्वालिफाई कर रहा है। जरा सोचो, बहादुरी, बहुत बहादुरी से या बहुत लड़ाई, कैसे भाई, बहुत बहादुरी से। तो एक वर्ड जो Adverb को खुद को क्वालिफाई कर दे उसको भी तो Adverb कहते हैं, इंटेंसिटी बढ़ा रहा है, एडवर्ब ऑफ डिग्री। पहला सेंटेंस हो गया हमारे सामने। इसका मीनिंग क्या है, भारतीय सैनिक लड़े बहुत बहादुरी से दुश्मनों के खिलाफ। क्लियर हुआ। सेकंड सेंटेंस पे आते हैं, Amit solved the questions, Amit solved the questions very easily without any help. Clear. आओ जरा सेंटेंस को देखें। सेंटेंस की शुरुआत करेंगे हम ब्रेक करने की वर्ब से। सोल्ड, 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 ये बनी आपके सामने वर्ब। इसको किया किसने, अमित ने। तो अमित क्या बनेगा यहाँ पे, सब्जेक्ट, नाउन है, प्रॉपर है। सोल्ड what, questions, questions बनेगा ऑब्जेक्ट, नाउन है, कॉमन है। अब यहां पर आओ, विदाउट, विदाउट होती है प्रेपोजिशन और ये हेल्प हो गया प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। अब काफी सारे बच्चे सोचेंगे सर हमें तो नहीं पता, ये अगेंस्ट आपने बोला प्रेपोजिशन है, विदाउट आपने बोला प्रेपोजिशन है, हमें तो नहीं पता ना प्रेपोजिशन क्या होती है, हम कैसे पहचानेंगे। जरा देखो, आज आप लोगों को पता चल गया अगेंस्ट एक प्रेपोजिशन है, विदाउट एक प्रेपोजिशन है। क्या आने वाले सेंटेंसेस में जब भी आप ये अगेंस्ट और विदाउट देखोगे तो आप पहचान नहीं पाओगे कि प्रेपोजिशन है। कुछ सीखने ही तो आए हो ना, सीख लिया आज आपने कि अगेंस्ट और विदाउट प्रेपोजिशन होती है, आप लोगों को पता चल गया प्रेपोजिशन होती है। तो अब जब भी ये सेंटेंस में यूज होंगे आप लोगों को आसानी से पता चल जाएगा कि प्रेपोजिशन होती है। और प्रेपोजिशन के बाद क्या आते हैं, उसके ऑब्जेक्ट आते हैं, तो हेल्प बनेगा ऑब्जेक्ट। अब जरा आते हैं एनी के ऊपर। एनी क्या कर रहा है, एनी हेल्प के बारे में बता रहे हैं। विदाउट एनी हेल्प, किसी की हेल्प नहीं ली, किसी की भी हेल्प नहीं। ये जो एनी है वो इस वर्ड के बारे में बता रहा है, तो इस वर्ड के बारे में बता रहा है, तो ये प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बना हुआ है, ये प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बना हुआ है, तो ये है क्या, नाउन है। ये जो नाउन है, और एक वर्ड जो नाउन के बारे में बता दे वो क्या होता है, एडजेक्टिव होता है। यहाँ पे क्लियर। अब आते हैं यहाँ पर, ये the article है, ये वेरी और इजीली बच गया। वेरी को तो मुझे लगता है कि बच्चा आसानी से कर लेगा, मैंने लगभग हर जगह वेरी वेरी लगा दिया, वेरी यहाँ पर, वेरी यहाँ पर और वेरी यहाँ पर। कोई ना, मुझे अलग ही लगाना चाहिए था, कोई बात नहीं।
आप समझ जाओ ये इजीली क्या कर रहे हैं, क्वेश्चंस कैसे सोल्व किए, मुश्किल से आसानी से कैसे सोल्व किए, अरे बहुत आसानी से, आसानी से, इजीली। तो ये वर्ड जो है वो इजीली, अच्छा सोल्व को क्वालिफाई कर रहा, ना कि क्वेश्चंस को, मैंने गलती से क्वेश्चंस के ऊपर लगा दिया। ये जो इजीली जो है वो इस सोल्ड को क्वालिफाई कर रहा है। जब सोल्ड को क्वालिफाई कर रहा है, एक वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है, तो ये क्या बनेगा, एडवर्ब बनेगा। अब कितनी इजी से भैया, बहुत इजीली, वेरी। तो एक वर्ड जो खुद एडवर्ब को क्वालिफाई कर दे वो हो गया एडवर्ब ऑफ डिग्री। ये इजीली क्या बनेगा यहां पर, एडवर्ब ऑफ मैनर। यह है एडवर्ब ऑफ मैनर। क्लियर हुआ यहां? ओके, नेक्स्ट सेंटेंस पे चलते हैं। इसका मतलब हो गया ना अमित ने सोल्व किए बहुत आसानी से वो क्वेश्चंस बिना किसी हेल्प के। थर्ड सेंटेंस पे आते हैं, Mukesh talks very loudly and arrogantly. देखिए जनरली क्या होता है, किसी वर्ब के साथ, किसी वर्ड के साथ ly लग जाए तो वो एडवर्ब बना देता है जनरली। पत्थर की लकीर नहीं है क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे ना तो कॉस्टली आएगा, यहाँ नहीं है, शायद पिछले वाले सेंटेंस मैंने कराया था जब मैं एडजेक्टिव करवा रहा था तो वहां पर आया हुआ था। तो जरूरी नहीं कि हर वर्ड जिसके साथ ly लगे तो वो एडवर्ब होता है, वो एडजेक्टिव भी हो सकता है, तो ध्यान रखना। बट मैंने कहा ज्यादातर एडवर्ब होते हैं। आओ जरा, Mukesh talks very loudly and arrogantly. Mukesh जो है कैसे बात करता, बड़े ही तेजी से और बड़े ही घमंडी तरीके से, क्योंकि एरोगेंटली जो होता है वो घमंडी तरीके से कह सकते हैं। तो टॉक्स यहां पर क्या होगी, वर्ब होगी। करता कौन है, करने वाला कौन है इसको, मुकेश है। मुकेश यहाँ पे क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया, नाउन है, प्रॉपर है, क्लियर। अब जरा देखें एंड जो है वो कंजंक्शन है। अब यहां पर जरा देखो, लाउडली एंड एरोगेंटली कैसे बात करते हैं, तेज आवाज से, बहुत घमंडी तरीके से। उसका बात करने का तरीका क्या है, एरोगेंटली, लाउडली। ये आप देखेंगे तो ये वर्ब को क्वालिफाई कर रहे हैं दोनों के दोनों वर्ड। तो ये दोनों के दोनों वर्ड क्या होंगे, ये दोनों के दोनों वर्ड होंगे एडवर्ब। ये हो गया एडवर्ब, क्लियर। अब जब ये एडवर्ब हो गया, जरा देखो जरा, ये वेरी क्या कर रहा है, वेरी इसको भी क्वालिफाई कर रहा है और इसको भी क्वालिफाई कर रहा है। देखिए एंड कंजंक्शन का काम यही होता है कि जो दो वर्ड्स को जोड़ना और उनमें उनके बीच की जो दो कॉमन चीज है उसको भी एक में ही करके दे देना, ऐसे। तो ये वेरी लाउडली और वेरी एरोगेंटली भी है, लेकिन यहां से आप समझ जाएंगे कि वेरी जो है वो इसके लाउडली के साथ लगा हुआ है, साथ ही साथ इस एरोगेंटली के साथ भी लगा हुआ है, दो बार नहीं लगाते, क्लियर। तो ये वेरी जो है वो लाउडली को भी क्वालिफाई कर रहा है और एरोगेंटली को भी क्वालिफाई कर रहा है। तो एक ऐसा वर्ड जो एडवर्ब को क्वालिफाई कर दे, एडवर्ब। ये एडवर्ब ऑफ मैनर है, ये भी एडवर्ब ऑफ मैनर है, ये एडवर्ब ऑफ डिग्री है। अब जरा यहाँ पे देखने वाली बात ये, सीखने वाली बात क्या है कि सर आपने ऊपर जो है वो दो एडवर्ब लगा रखी थी, ये रही ये रही, यहाँ पर भी दो एडवर्ब थी, ये रही ये रही। यहाँ पर आपने जब दो एडवर्ब लगाई तो यहाँ पर एंड कंजंक्शन लगा दिया, ऐसा क्यों? देखो जनरली क्या होता है, जब सेम टाइप की एडवर्ब यूज होती है, जनरली बात करूं सामान्य तौर पर, ऐसा मत मानना कि होता ही होता है, हम तो लगा के ही आएंगे, वो वाली चीज नहीं है।
सामान्य तौर पे क्या होता है कि जब सेम टाइप की Adverb या फिर एडजेक्टिव ही, क्योंकि मैंने एडजेक्टिव वाले कॉन्सेप्ट जो लेक्चर किया था तो वहां पर मैंने ये बात कही थी कि सेम टाइप की एडजेक्टिव या सेम टाइप की Adverb अगर यूज हो तो उनको ऐड करने के लिए क्या होता है कि कंजंक्शन आ जाता है। बस यहां से हमने ये चीज सीख ली, कुछ ना कुछ तो सीखेंगे ना हम यहाँ। आओ जरा, ये हो गया। फोर्थ सेंटेंस पे चलते हैं। Ajay often comes here with that boy. Ajay जो है वो अक्सर आता है यहाँ पर उस लड़के के साथ। शुरुआत कहाँ से करेंगे? वर्ब से। कम्स हो गया मेन वर्ब या वर्ब। आने का काम कौन करता है, ये एक्शन कौन कर रहा है? अजय कर रहा है, तो सब्जेक्ट हो गया, नाउन हो गया, प्रॉपर हो गया। कब आता है ये फ्रीक्वेंसी बता रहा है, कम्स, तो ये ऑफन क्या बनेगा यहाँ पे? Adverb बनेगा। Clear? Adverb, adverb of frequency. Clear? Okay. अब here with that boy, with क्या होती है? प्रेपोजिशन होती है, और प्रेपोजिशन के बाद क्या आते हैं? उसके ऑब्जेक्ट आते हैं, तो बॉय बनेगा प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। That क्या कर रहा है? इस बॉय के बारे में बता रहा है, that boy demonstrate कर रहा है, तो एडजेक्टिव बनेगा, क्योंकि ये नाउन है ना कॉमन, जो एक नाउन के बारे में बता दे वो एडजेक्टिव होता है, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। अब ये हियर क्या है, कहाँ आता है? हियर, तो इसको क्वालिफाई कर रहा है कम्स को, वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है, तो एडवर्ब ऑफ प्लेस है, ये एडवर्ब ऑफ प्लेस होगी। क्लियर हो गया यहाँ पे। अब आते हैं आगे। अब काफी सारी चीजें जो हैं, अब मैं एक चीज बताना चाहूंगा कि सर आपने ये एडवर्ब जो है वो अभी वर्ब से पहले लिखी, यहाँ पर आपने एडवर्ब जो है वो वर्ब के बाद में लिखी, ये पंगा क्या चल रहा है सर? सर यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपने तो एडवर्ब जो है वो ऑब्जेक्ट के बाद में लिख रखी है। सर ये कैसे कर रहे हो, हमें कैसे पता चलेगा कि एडवर्ब की पोजीशन क्या होती है? देखिए एडवर्ब की पोजीशन तो हम करेंगे, लेकिन उसको अभी ना करके डिटेल पे जब जाएंगे ना वहां करेंगे, क्योंकि ज्यादा पेचीदा हो जाएंगी चीजें, ज्यादा चीजें अगर आ जाएंगी दिमाग में तो उसको कैच नहीं कर पाएंगे, तो मैं उसको एक बार थोड़ा सा दूर रख रहा हूँ। ये बात मैंने इसलिए बताई क्योंकि बच्चा सोचता है कि हमें पता चलेगा नहीं चलेगा, तो मैं यहाँ क्लियर कर रहा हूँ कि पता चलेगा, सारी चीजें पता चलेंगी, लेकिन ऐसा नहीं कि एकदम से ही कर देंगे सारी चीजों को। फिर भी थोड़ा बहुत जनरली अगर बताऊं कि जो एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी होती है, ये रही एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी, वो जनरली वर्ब से पहले आ जाती है। <coughs> सॉरी, वो जनरली वर्ब से पहले आ जाती है। क्लियर? और एडवर्ब ऑफ मैनर होती है ना, ये रही adverb of manner, adverb of manner, और जो एडवर्ब ऑफ मैनर होती है वो वर्ब के बाद आती है, और वर्ब के बाद भी अगर वर्ब का कोई ऑब्जेक्ट रखा हो ना, जैसे ये रहा वर्ब का ऑब्जेक्ट रखा हो, तो वो ऑब्जेक्ट के बाद भी आ जाती है। क्लियर हुआ? तो थोड़ी बहुत पोजीशन आप यहां देख लिए कि एडवर्ब फ्रीक्वेंसी पहले आ जाती है, एडवर्ब मैनर वर्ब के बाद आ जाती है, अगर वर्ब के बाद अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा हो तो ऑब्जेक्ट के बाद हम लगा देते हैं। ओके, तो ये हो गया चार सेंटेंस। लास्ट सेंटेंस को देख लेते हैं।
Somebody stole his car yesterday. आप जरा देखिए, स्टील, स्टोल, ये होगी वर्ब, ये होगी वर्ब, किया किसने? समबडी, तो ये हो गया सब्जेक्ट, नाउन, प्रोनाउन है, क्लियर हुआ, प्रोनाउन हो गया यहाँ पे। अब प्रोनाउन में भी इंडेफिनिट प्रोनाउन है, हम करेंगे इस चीज को जब हमारा पहला लेक्चर प्रोनाउन का ही होने वाला है, तो इसलिए मैंने नहीं कराया, इसलिए लिखा भी नहीं मैंने उसका टाइप। स्टोल what, stole भाई कार, तो कार हो गया ऑब्जेक्ट, नाउन है, कॉमन है। अब किसकी भैया? His, his जो है वो इसके ऊपर अधिकार जता रहा है, तो एडजेक्टिव हो गया, कौन सा? Possessive adjective. कब चुरा ली, टाइम बता रहा है, स्टोल, स्टोल when, जब टाइम बता रहा है, एक वर्ड जो टाइम बता दे तो वो क्या होता है? Adverb of time, adverb of time. समझ में आया? तो बस यही था हमारे सामने, क्लियर हो गया। आगे ये हो गया हमारे सामने जो मैंने आप लोगों को घर से करने के लिए दी थी प्रैक्टिस, जो मैंने आप लोगों को दी थी। अब एक प्रैक्टिस ऐसी करनी है कि आप लोगों को चीजों को थोड़ा और क्लियर कर लें कि एडवर्ब, एक वर्ड जो है वो एडवर्ब का भी काम कर देता है, एक वर्ड जो है वो एडजेक्टिव भी बन जाता है। सर वो कैसे करेंगे? ये मैंने ऑलरेडी एडजेक्टिव वर्सेस जो एडजेक्टिव और प्रोनाउन का वो जो करवाया था आप लोगों को, कंपैरिजन करवाया था, वहां पर आप लोगों को ये चीजें बताई भी थी कि कैसे हम देखेंगे, एक सेंटेंस पढ़ेंगे, उसमें वर्किंग देखेंगे, वर्किंग के हिसाब से हम डिसाइड करेंगे कि वो वर्ड जो है वो उसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है। सेम टू सेम यहाँ होगा, बहुत अच्छे से करेंगे इन चीजों को। तो शुरुआत हम इस फोर सेंटेंस से करने वाले हैं, इस फोर सेंटेंस से देखेंगे। जरा फोर सेंटेंस में देखिए, Mohan worked very hard on this project. Verb की पहचान करेंगे, वर्ब क्या होता है यहाँ पे, जो एक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं, जिसकी तीन फॉर्म होती है, तो वर्क है, तो वर्क बनेगा यहाँ पे मेन वर्ब। किया किसने? मोहन ने किया, तो मोहन यहाँ पे सब्जेक्ट है। मोहन का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है? नाउन है और प्रॉपर है। क्लियर हो गया। अब ऑन क्या है? प्रेपोजिशन है, और प्रेपोजिशन के बाद क्या आते हैं? प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं। ये दिस क्या कर रहा है? इसके ऊपर डेमोन्स्ट्रेट कर रहा है, तो एडजेक्टिव है। कौन सा एडजेक्टिव है? Demonstrative adjective. भाई काम कैसे किया उसने, कैसे काम किया? बहुत मेहनत से। हार्ड जो है वो इसको वर्क को क्वालिफाई कर रहा है बहुत मेहनत से, तो मेहनत जो है वो इस वर्क को क्वालिफाई कर रहा है, यानी एक वर्ड जो वर्ब को क्वालिफाई कर दे तो वो क्या होता है? एडवर्ब होता है। कितनी मेहनत? बहुत ज्यादा है मेहनत, तो ये हो गया एडवर्ब ऑफ डिग्री। क्लियर, ये हो गया एडवर्ब ऑफ डिग्री हो गया। अब जरा देखिए अगले सेंटेंस पे आते हैं, क्योंकि ये दोनों सेंटेंस में एक वर्ड जो है वो कॉमन आएगा, यहाँ पे आप लोगों को समझाना है। अगला इस सेंटेंस में देखिए तो ये इसमें वर्ब देखेंगे तो वर्ब जो है ये जो है मस्ट, ये हेल्पिंग मोडाल्स होते हैं ये, ठीक है, करेंगे can, could, may, might, ये सारे जो मोडाल्स होते हैं। और मोडाल्स के बाद हमेशा वर्ब की बेस फॉर्म आती है, इस चीज को ध्यान रखना, मोडाल के बाद हमेशा वर्ब की बेस फॉर्म आती है। तो कंप्लीट होगी मेन वर्ब, ये कंप्लीट करने का काम किया किसने? यू ने, तो यू बनेगा सब्जेक्ट, प्रोनाउन है, ध्यान रखना इस चीज को। Complete work, complete work, work यहाँ पे क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा, नाउन है, और यहाँ पर दिस जो है वो इसको क्वालिफाई करने वाला, क्वालिफाई कहें या फिर इसके ऊपर डेमोन्स्ट्रेट करने वाला एडजेक्टिव हो गया।
ओके, बाय क्या है? प्रेपोजिशन है। प्रेपोजिशन के बाद क्या आते हैं? प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं। ये हो गया ऑब्जेक्ट, प्रेपोजिशन का नाउन है, प्रॉपर है। क्लियर। अब यहां पर आते हैं, क्या हो गया, हाँ, इस वर्क के ऊपर यहां पर आप देखेंगे फोर्थ सेंटेंस में ये वर्क जो है वो वर्ब बना हुआ है, लेकिन इस फिफ्थ सेंटेंस में ये वर्क जो है ये नाउन बना हुआ है। तो आपने देखा एक वर्ड काफी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम कर देता है। कैसे फाइंड आउट किया कि हमने यहाँ पे ये वर्ब है, ये क्या कहते हैं वर्क जो है यहाँ पे नाउन है, यहाँ पर वर्ब है। अगर देखिए, अगर आपने इसको वर्ब बनाया तो इससे पहले एडजेक्टिव लगा हुआ है तो इसकी गड़बड़ आ जाएगी, क्योंकि वह एडजेक्टिव तो किसी वर्ब को थोड़ा ना क्वालिफाई करेगा, तो दिक्कत ये आ गई। अगर आप इसको वर्ब बनाओगे तो इसको क्या कह रहे हैं कि इसके लिए अपना सब्जेक्ट चाहिए, तो सब्जेक्ट कहाँ से लाओगे? आप कहोगे कि सर इसको ही सब्जेक्ट बना दें, अरे इसको सब सब्जेक्ट बना देंगे कि दो दो वर्ब आ गई तो उनको जोड़ने के लिए कंजंक्शन कहाँ से लाओगे, समझ रहे हो? अरे दो वर्ब होगी, दो एडजेक्टिव होगी, दो एडवर्ब होगी, तो उनको जोड़ने के लिए तो कुछ ना कुछ चीज चाहिए। वो चीज क्या होती है? वो कंजंक्शन होती है। तो इन सारी चीजों से मैंने पता किया कि ये जो वर्क है वो तो बनेगा यहाँ पे नाउन ही। क्लियर। तो एक वर्ड काफी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम करता है। तो एक बार फिर से हमने इन दोनों सेंटेंसेस से सीख लिया। फिर से आते हैं इस थर्ड सेंटेंस के ऊपर आते हैं, इस थर्ड सेंटेंस के ऊपर देखते हैं। My grandfather reads a weekly magazine. तो रीड्स ये क्या हो गया यहाँ पे? वर्ब होगी, ये होगी वर्ब। रीड्स करने का काम करते हैं कौन है? ग्रैंडफादर। तो ये हो गया आपके सामने सब्जेक्ट हो गया, ये इसके ऊपर अधिकार जताने वाला एडजेक्टिव हो गया पोसेसिव। अब जरा देखें रीड्स वर्ड मैगजीन, मैगजीन क्या हो गया यहाँ पे? ऑब्जेक्ट हो गया, नाउन हो गया, कॉमन हो गया। अब कौन सी मैगजीन आती है? मैगजीन कौन सी? वीकली, मंथली, डेली, कौन सी मैगजीन? ये जो वर्ड है वो इसको क्वालिफाई कर रहा है, ये नाउन है, और एक ऐसा वर्ड जो नाउन को क्वालिफाई कर दे तो वो क्या होगा? वो होगा एडवर्ब, एडजेक्टिव, सॉरी एडजेक्टिव, ये एडजेक्टिव है। सर यहां पर ये वीकली एडवर्ब लग रहा है हमको, टाइम बता रहा है। और देखिए ये इस नाउन को क्वालिफाई कर रहा है। एक तरीके से तो आपने एक आर्टिकल के भी थ्रू देखिए ना, आर्टिकल से पहले लिखा होता तो भी मैं इसमें कह देता कि नहीं यार ये मैं मैगजीन को क्वालिफाई नहीं कर रहा, ये वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है। एक तरीके से तो आर्टिकल के बाद लिखा हुआ है तो ये नाउन को क्वालिफाई कर रहा है। दूसरी चीज, अगर आपको इस रीड्स को क्वालिफाई करवाना, इस रीड को अगर क्वालिफाई करवाना होता तो इस वीकली को तो यहां पर लिख देते ना, ये फ्रीक्वेंसी बता दे रहा है। देखिए my grandfather reads a magazine weekly, यानी हफ्ते में एक बार मैगजीन पढ़ते हैं। तो इसको समझो, अगर आप लोगों को इस वीकली को अगर बाद में लेके आते तो क्या होता, मैगजीन के बाद में लेके आते तो ये एडवर्ब बन जाता, लेकिन यहां पर ये एडजेक्टिव है। समझ में आया? अब आओ पहले सेंटेंस के ऊपर, the fast bowler from South Africa bowled really fast. Verb क्या है इसके अंदर? वर्ब है यहाँ पे बोल्ड, ये हो रही वर्ब। ये बॉलिंग करने का काम कर कौन रहा है भैया? ये बॉलर कर रहा है। तो ये हो गया आपके सामने सब्जेक्ट, नाउन है, कॉमन है। क्लियर? अब यहां पर ये फ्रॉम क्या है?
प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद आते हैं प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट साउथ अफ्रीका हो गया, नाउन है, प्रॉपर एडजेक्टिव है, किसी देश का नाम है। ये बॉलर कैसा है? बॉलर भैया बहुत तेज है, तेज बॉलर है, तो ये हो गया एडजेक्टिव, क्योंकि किसी नाउन को क्वालिफाई कर रहा है तो एडजेक्टिव हो गया। अब कैसे बॉलिंग की भाई उसने? फास्ट, तो ये फास्ट करना किसको क्वालिफाई कर रहा है? इस बॉलिंग को, बॉलिंग करने को कर रहा है, तो ये एक वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है, ये एक वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है, तो ये क्या बनेगा? एडवर्ब। कितनी रियली, कितनी फास्ट भाई? बहुत ज्यादा, रियली फास्ट। तो ये जो रियली जो है वो इस फास्ट को क्वालिफाई कर रहा है। और एक वर्ड जो वो एडवर्ब को ही क्वालिफाई कर दे तो वो क्या होता है? वो भी खुद भी एडवर्ब ही होता है, समझे? तो इस सेंटेंस में देखा कि यहां पर जो फास्ट दो, ये सेम वर्ड आया हुआ है, देखिए फास्ट फास्ट, कोई चेंज नहीं है स्पेलिंग के अंदर, तो एक word same to same repeat हो रहा है एक ही सेंटेंस में, लेकिन वो वर्किंग अलग अलग कर रहा है। एक बार वो एडजेक्टिव बन रहा है और एक बार वो एडवर्ब बन रहा है। How we find out it, कैसे हम पता करेंगे? पता करने का सिंपल सा तरीका है कि सेंटेंस को देखो कि उसमें वो वर्ड काम क्या कर रहा है। देखा हमने, ये एक नाउन के पहले लगा हुआ है तो क्या बना यहाँ पे? ये एडजेक्टिव बना। और यहां पर देखिए, अगर ये आप इसको एडजेक्टिव बोलेंगे तो कहेंगे कि भाई इसके बाद कोई नाउन लेके आओ, नाउन भी तो नहीं है। सर क्या एडजेक्टिव नाउन को क्वालिफाई करेगा तो क्या वो बाद में नहीं आ सकता? बेशक आ सकता है, लेकिन उसकी कंडीशन मैंने आप लोगों को बताई थी कि बी की फॉर्म क्या होगी? मेन वर्ब का काम कर देगी, तब आप एडजेक्टिव लगा सकते हैं। कहीं पर भी बी की फॉर्म लगी हुई है? नहीं लगी हुई। अगर आप लोगों को नहीं पता है बी की फॉर्म मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, यहां पर नहीं डिस्कस करने वाला हूं क्योंकि कॉन्सेप्ट जो है वो रिपीट हो रहा है बार बार। अगर उस चीज को मैं यहां पर बताता रहूंगा, वो चीजें मैंने आप लोगों को बता रखी हैं ऑलरेडी, मैंने आप लोगों को बताई है, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, बहुत बार मैंने आप लोगों को बताई है, तो वो फिर से यहां पर रिपीट करना देखो मुझे लगता है कि अच्छा नहीं है, मुझे सही नहीं लगता। अगर आप लोगों को पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो वीडियो है, जाकर देखिए वहां पर। अगला सेंटेंस जो लास्ट सेंटेंस बचता है, okay, they hit him extremely hard with a hard bat. Hit hit hit, ये होगी मेन वर्ब। हिट करने का काम किसने किया? देने, ये हो गया सब्जेक्ट, प्रोनाउन है, क्लियर। अब यहां पर आते हैं हिट हुम, ये हो गया ऑब्जेक्ट, प्रोनाउन है। अब विद होती है प्रेपोजिशन, और प्रेपोजिशन के बाद आते हैं प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट, ये बना प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। ये हार्ड क्या कर रहा है? सख्त बैट, हार्ड बैट, सख्त बैट, इस बैट को क्वालिफाई कर रहा है तो ये एडजेक्टिव हो गया। यहां पर आइए जरा, यहां पर भी तो हार्ड है, लेकिन ये हार्ड किसको क्वालिफाई कर रहा है? ये हार्ड हिम को क्वालिफाई कर रहा है, ये हार्ड हिट को क्वालिफाई कर रहा है, ये हार्ड दे को क्वालिफाई कर रहा है। किसको क्वालिफाई कर रहा है? क्योंकि बाद में तो प्रेपोजिशन लगी हुई है और प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट लगे हुए हैं, ये आर्टिकल है, इसका तो कोई लेना देना नहीं ना इससे। तो अब जरा देखें, ये हार्ड हार्ड हिट किया या हार्ड हिम या हार्ड दे, कैसे हिट किया भैया? बहुत ज्यादा हिट किया, बहुत भयंकर मारा, बहुत हिम, बहुत वे, बहुत भयंकर मारा, हार्ड, बहुत बुरी तरीके से। तो ये हार्ड जो है वो इस हिट को क्वालिफाई कर रहा है। एक वर्ड जो वर्ब को क्वालिफाई करते वो क्या कहलाता है? वो एडवर्ब कहलाता है। जरा देखो, यहाँ पर ये एडवर्ब, ये हार्ड आया हुआ है, यहाँ पर भी ये हार्ड आया हुआ है, लेकिन फर्क देखना, ये एडवर्ब है, ये एडजेक्टिव है, ये वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है और ये नाउन को क्वालिफाई कर रहा है। अब यहाँ पर एक्सट्रीमली बचा हुआ है, एक्सट्रीमली इस हार्ड को क्वालिफाई कर रहा है, इसलिए बन गया ये एडवर्ब ऑफ डिग्री। क्लियर हुआ? तो ये तो थे आज की इस वीडियो में जो मैंने आप लोगों को कराया कि एडवर्ब और एडजेक्टिव में थोड़ी बहुत हम देखेंगे कि एक वर्ड कैसे वो एडवर्ब बन जाता है, एडजेक्टिव बन जाता है, वो चीज़ें मैंने आप लोगों को करवा दी। साथ ही साथ जो पिछली वीडियो मैंने आप लोगों को काम दिया था कि इन सेंटेंस को आपको ब्रेक करके आना है, वो भी मैंने आप लोगों को करवा दिया। तो अब आप देखेंगे तो अगर आप लोगों ने जितने भी लेक्चर मैंने आप लोगों को करवाए हैं एडवर्ब का, एडजेक्टिव का या कहें नाउन का, तो ये जो चीज़ें मैंने आप लोगों को बेसिक करवा दी हैं, तो अब जब भी आप सेंटेंस में देखेंगे तो एटलीस्ट इन चीज़ों को आप पहचान पाएंगे। अगर नहीं देखिए तो इनको जाकर देखिए, बहुत डिटेल से मैंने, डिटेल से क्या, बहुत बेसिक से चीज़ें शुरुआत की हैं, डिटेल से तो आनी बाकी है। ये चीज़ें आप अगर कैच करेंगे तो आने वाले टाइम में जितने भी लेक्चर आएंगे उनको आसानी से आप उनको समझ पाएंगे। तो आज की इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। अगर आप लोगों को इस वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ चाहिए, क्योंकि बच्चे को तो पीडीएफ चाहिए होती है, तो पीडीएफ चाहिए तो आप लोगों को क्या करना है, टेलीग्राम का एक लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाकर ज्वाइन कर लीजिए, वहां मिल जाएगा। फेसबुक का भी लिंक दिया हुआ है, ग्रुप का भी आपको लिंक दिया हुआ है, पेज का भी लिंक दिया हुआ है, जो जाकर ज्वाइन करिए। बहुत सारी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेटेड न्यूज़ और भी चीज़ें वहाँ शेयर की जाती हैं, पीडीएफ भी आप लोगों को वहाँ मिलेगी। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए। देखिए लाइक करेंगे, शेयर करेंगे तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा आगे वीडियो लाने का, जल्दी जल्दी वीडियो लाने का। फिर लगता है कि यार कोई देख ही नहीं रहा, तो फिर अंदर ही अंदर ऐसे लगता है कि यार कोई ना यार नहीं देख रहा, तो बहुत हिम्मत करनी पड़ती है। फिर लगता है यार देख रहे हैं तो हिम्मत कम हो जाती है मेरी भी, मतलब हिम्मत इतनी नहीं करनी पड़ती, आप लोगों का उत्साह करना मतलब मोटिवेट करना ही वो मेरी हिम्मत बन जाती है। तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को। तो और आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you.